गाइस, स्वागत है आप सभी का द Master Saheb पे। दोस्तों, एक बहुत अच्छी वैकेंसी आई है आपको मत्स्य विभाग में, जो कि बिहार गवर्नमेंट का है। और इसमें जो एक योजना चलता है भारत सरकार का, उसका नाम है भारत पशुधन। ठीक है, भारत पशुधन योजना होता है। उस योजना के अंतर्गत जो है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे, यानी कि संविदा के आधार पे एक बहाली आई है जो है IT professional का। ठीक है, IT professional का पद है और इसके लिए जो क्वालिफिकेशंस हैं उसको हमें बेसिकली जानना है और क्या इसमें फ्रेशर्स एलिजिबल हैं कि नहीं उसको भी देखना है, या एक्सपीरियंस भी चाहिए और एक्सपीरियंस चाहिए तो मिनिमम कितना चाहिए। दूसरी चीज़ है कि इसके लिए exams नहीं है, कोई exams नहीं है। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, there is no exam, सिर्फ आपको इंटरव्यू में शामिल होना है और कुछ नहीं है इसमें। ठीक है, और बाकी की चीज़ें जो है विस्तार रूप से कि इसका जो एडवर्टीजमेंट है या Application form है, ये सब हमें कहाँ मिलेगा और कहाँ से इसे हम प्राप्त कर सकते हैं, तो ये सारी जानकारी हम इस पूरे वीडियो में देखेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी को करते हुए अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये, ये एडवर्टीजमेंट है, अखबार का है, पेपर का, हिंदुस्तान पेपर में आया था। मैं फिर लेटर पे भी आऊंगा, जो और आप डाउनलोड कहाँ से करते हैं वही मैं बताऊंगा। एनिमल एवं fishery resource department, Bihar livestock development agency, Patna. Walk interview कराया जा रहा है और गवर्नमेंट ऑफ बिहार इनवाइट कर रहे हैं कैंडिडेट को for IT professionals through walk in interview on contractual basis on fix salary पे। ठीक है, अब कैंडिडेट को रिक्वेस्ट किया जाता है कि आप इंटरव्यू में शामिल होइए डुलाई फील्ड Application form के साथ। Address to the project director, Bihar livestock development agency, Patna आठ लाख चौदह। Walk interview will be conducted पाँच मार्च को सुबह ग्यारह बजे से होगा और यहीं पे होगा, जो एड्रेस है यहाँ पे होगा। अब फर्दर डिटेल के यहाँ पे दिया गया कि इस पे आप जा सकते हैं और इन्फॉर्मेशन यहाँ पे भी अवेलेबल है। तो ये एक एडवर्टीजमेंट की बात हो गई। अब हम लोग लेटर पे आते हैं जो लेटर डिपार्टमेंट ने इशू किया है, और ये डुलाई फील्ड Application form कैसा होता है, कहाँ से मिलेगा और क्वालिफिकेशंस की बात करेंगे, सैलरी की बात करेंगे कि कितनी सैलरी होगी जो फिक्स करेंगे। तो दोस्तों ये लेटर है जो रिलीज किया गया, उसमें वही सब बातें लिखी हुई हैं जो अभी मैंने आपको एडवर्टीजमेंट अखबार के इससे पढ़ के बताया। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर प्रोजेक्ट डायरेक्टर का साइन है इक्कीस फरवरी का। ठीक है, अब इसके बाद आते हैं बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन पे। बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन क्या है कि Bihar livestock development agency को बीएलडी भी बोला जाता है, वो अपना ये रजिस्टर है, ये सब अपना दिया हुआ है। अब national digital livestock mission NDLM work of creating an integrated IT system for livestock sector in India has been undertaken by government of India as a joint adventure with National Dairy Development Board.
In NDLM for capturing the field activities Bharat Pashudhan app, ये जो भारत पशुधन ऐप है या वेब इंटरफेस है उसको इंट्रोड्यूस किया जा रहा है फील्ड वर्क फोर्स के लिए, जिसके लिए जो है इनको क्या चाहिए, इनको चाहिए IT professionals. अब ये जो IT professionals हैं इनका जॉब प्रोफाइल क्या होगा, क्वालिफिकेशंस क्या होगी, एक्सपीरियंस क्या होगा, इसको हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे ये जो IT professional है, जॉब टाइटल इनका आईटी टेक्निकल रिसोर्स के नाम से इनका टाइटल होगा। दो पद यहाँ पे है खाली। एक्सपीरियंस और क्वालिफिकेशन की बात करें तो इंजीनियरिंग ग्रेजुएट होना चाहिए या पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए कंप्यूटर साइंस से, या आईटी बैकग्राउंड एमसीए हो with minimum two years experience, दो साल के एक्सपीरियंस के साथ। एनुअल सैलरी जो होगी पचहत्तर हजार रुपये पर मंथ होगी। जॉब प्रोफाइल समरी ये है कि इसमें क्या करना है कि डाटा एनालिसिस करना है, एमआईएस रिपोर्टिंग करनी है, एप्लीकेशन जो है भारत पर्सनल ऐप अंडर एनडीएलएम उस पर आपको ध्यान देना है। अब है कि ये जो कैंडिडेट है उनको सबमिट करना है duly filled application form in prescribe format, address इतना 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 पे, ठीक है। Submitted application will be screen as per the prescribed evaluation criteria, जो क्राइटेरिया यहाँ पे दिया हुआ है देख सकते हैं कि यहाँ पे सीरियल नंबर है, name of the candidate and address होगा, उसके हिसाब से यहाँ पे ये दिया हुआ मार्क्स दिया हुआ, कंप्यूटर साइंस में ग्रेजुएट में कितना, उसके लिए बीस पर बीस वेटेज है, पोस्ट ग्रेजुएट के लिए पंद्रह है, टोटल पैंतीस मार्क्स आपको एजुकेशन पे मिलेगा। एक्सपीरियंस जीरो से दो साल तक है तो पंद्रह, दो से पाँच है तो दस नंबर और मिलेगा, पाँच से दस, दस है टोटल यहाँ पे पैंतीस है। टेक्निकल स्किल के लिए दस मिलेगा। ये मार्क अवार्ड होगा as per interview selection committee के द्वारा। कम्युनिकेशन स्किल के लिए दस नंबर है, प्रॉब्लम सॉल्विबिलिटी के लिए पाँच नंबर है, सॉफ्ट स्किल के लिए पाँच नंबर है, टोटल तीस नंबर हो गया तो तीस और इधर पैंतीस दूना सत्तर, सौ मार्क्स का यहाँ पे इस तरीके से एवोल्यूशन किया जाएगा। अब यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे Application form कुछ इस तरीके का है। एडवर्टीजमेंट नंबर आपको यहाँ पे लिखना है, पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो, कैटेगरी, नेम और इन फुल एड्रेस, यहाँ परमानेंट एड्रेस, यहाँ पे self address, passport size photograph डालना है और डेट ऑफ बर्थ है, नेशनलिटी है और एग्जामिनेशन जो पास की है उसके बारे में यहाँ पे डिटेल्स है। यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट रिकॉर्ड जो है यहाँ पे दिया गया है, प्रोफेशनल एक्सपीरियंस, एडिशनल इंफॉर्मेशन और भी बहुत सारी चीजें यहाँ पे दे रखी इन्होंने। और यहाँ पे इस फॉर्म को करके आपको यहाँ पे अप्लाई करना है। अब इसमें एक चीज इन्होंने क्लियर नहीं बताया है, वो चीज मैं आपको दिखा देता हूँ कि इन्होंने यहाँ पे इसमें बोला है कि ये जो बिहार लाइव स्टॉक में जो है, the candidate request to attend the interview with duly filled application form. आपको डुलाई फील्ड Application form के साथ क्या करना है, इंटरव्यू में शामिल होना है। किस जगह पे, project director livestock development Patna. तो आपको सीधे इंटरव्यू में जाना है पांच मार्च को, कोई Application form भेजना नहीं है। लेकिन फिर यहाँ इस पे बात कीजिएगा आप, ये जो आगे की डिटेल्स हैं इसमें देखिए।
यहाँ पे लिखा गया है candidates have to submit duly filled application form in the prescribed format, address to the project director Bihar livestock development agency Patna आठ लाख चौदह। और यहाँ पे बोल रहे हैं कि आप सबमिट कीजिए डुलाई फील्ड Application form, तो क्लियरेंस नहीं दिया गया है एडवर्टीजमेंट में। तो हम जो भी लोग अप्लाई कर रहे हैं, मैं उनसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इसको सबमिट भी कर दीजिए और लेके भी जाइए, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे इन्होंने क्लियरली कुछ नहीं बोला है और जो एडवर्टीजमेंट पेपर में भी आया है उसमें सिर्फ इंटरव्यू की बात की गई है, फॉर्म भरने की बात नहीं की गई है। तो यहाँ पे लेकिन ये जो डिटेल्स है जो उसके वेबसाइट से मैंने निकाला है, जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां से निकाला है, वहां पे ये बोल रहे हैं कि duly filled application form prescribe format इस एड्रेस पे आपको क्या करना है, सबमिट करना है। तो सबमिट करना का एक तो मतलब होगा कि या तो आप इसको स्पीड पोस्ट कर दीजिए और या लेके वहां डायरेक्ट जाइए फॉर्म इंटरव्यू देने के लिए। तो अगर आपके पास समय है, मेरा वीडियो देख रहे हैं, तो आप जरूर से जरूर सबमिट की अप्लाई कर दीजिए, और समय नहीं है तो डायरेक्ट जाके देखिए वहां पे क्या इश्यूज हैं, ठीक है। बहुत कम समय के लिए निकाला गया है एडवर्टीजमेंट, तो समय भी बहुत कम है, तो इसलिए इसको जल्दी से अप्लाई करें। अब बात आई कि ये जो Application form है ये सब डाउनलोड कहाँ से होगा, तो इसको डाउनलोड करने के लिए, ठीक है, इसका जो लिंक है जिस पे आप डायरेक्ट क्लिक करेंगे और ये डाउनलोड हो जाएगा, वो आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे दिया गया है, या आप इसको हमारे Telegram channel से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोनों मेथड से, या तो आप Telegram channel से डाउनलोड कर लीजिए या आप चले जाइए डायरेक्ट लिंक यहाँ पे नीचे दिया हुआ है उस पर क्लिक कीजिएगा, ये एडवर्टीजमेंट आपको पूरा Application form के साथ डाउनलोड हो जाएगा। तो एक बार इसको देखिए और फिर कोई किसी तरह की डाउट रह गई है तो कमेंट सेक्शन में बताइए, और अगर मुझसे हो पाएगा तो मैं उसको सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। Thank you very much.